हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं Infonic चैनल। आप लोगों को 10 दिन पहले एक 44 इकोनॉमिक कॉरिडोर का पार्ट वन हम लोग दिए थे, तो इसका आज पार्ट टू होगा। पहले बता दें इकोनॉमिक कॉरिडोर है क्या, जो हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं कि पूरा देश में जो इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ होता है उसको बढ़ाने के लिए, उसको उसको में और भी ज़्यादा लोड ले सके, इसके लिए फ्यूचर प्रूफ बनाने के लिए ये सब कॉरिडोर की बनाया जा रहा है। ये 44 कॉरिडोर बहुत सारे रीजन में कनेक्ट करेगा, सारे इंपॉर्टेंट रीजन, सारे इंपॉर्टेंट स्टेट्स और सारे इंपॉर्टेंट सिटी को और डिफरेंट गांव के साथ कनेक्ट करेगा। तो ये सब 44 जो इकोनॉमिक कॉरिडोर है बहुत इंपॉर्टेंट है। अब आप पहले जो तेरह पहले जो तेरह हम लोग इकोनॉमिक कॉरिडोर के बारे में बात किए थे वो पार्ट वन में देख लीजिएगा। और आगे हम लोग अब बात करते हैं चौदह से, ठीक है, 44 आज, आज ही बात करेंगे। ये देखिए Kharagpur सिलीगुड़ी कॉरिडोर, ये जो ये जो कॉरिडोर है Kharagpur से स्टार्ट होगा, घाटाल, Arambagh, Bardhaman, नवद्वीप, पलासी, बहरमपुर, फरक्का, मालदा, रायगंज, किशनगंज, इस्लामपुर, बागडोगरा, जो सिलीगुड़ी के पास बागडोगरा एयरपोर्ट है वहाँ पर जाके मिल जाएगा। ये 516 किलोमीटर का है पूरा लेंथ है। इसके ऊपर हम पूरा डिटेल्स में बात किए हैं एक वीडियो में, हमारे यूट्यूब चैनल में है, तो देख लीजिएगा। और इसमें बहुत सारे चीज़ गवर्नमेंट का जो भी डॉक्यूमेंट्स, बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स जो एकदम उसके ऊपर काम जो चल रहा है उसके उसको पूरा डिटेल्स में लेके हम लोग उस वीडियो में बात किए हैं। तो आगे बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो के बारे में। रायपुर विशाखापत्तनम, ये रायपुर, उर्निकोठी, सालूर और विशाखापत्तनम, हम सारे सिटी का नाम नहीं बता रहे क्योंकि यहाँ पर बहुत सारे इंपॉर्टेंट सिटी है और हम पहला और लास्ट बता रहे हैं। और ये 506 किलोमीटर का लेंथ है। इसमें पता है जो बहुत सारे जो भी सड़क है ये चार और छः लाइन की बनने वाला है। चार लेन मतलब दो आने के लिए, दो रिटर्न होने के लिए, और छः मतलब तीन जाने के लिए, तीन रिटर्न होने के लिए। तो ये सब बनने वाला है। ये सारे जो भी हम लोग प्रोजेक्ट बताएंगे ये बहुत सारे स्टेज में है। ये आप, आप लोगों को बता दें लगभग ये सारे जितना इकोनॉमिक कॉरिडोर है ये 2025 तक ख़त्म हो जाना चाहिए था, लेकिन कोरोना की वजह से ये सब प्रोजेक्ट बहुत ज़्यादा डिले हो गया। माना जा रहा है ये जो 44 का जो पूरा इकोनॉमिक कॉरिडोर है इसको 2027 या 2028 तक पूरा कंप्लीट कर लिया जाएगा। हम किसी और वीडियो में बताएंगे इसको कंप्लीशन होने के बाद क्या फ़ायदा मिलेगा और क्या चीज़ है।
उसके बाद हम लोग नेक्स्ट में चले जाते हैं। चेन्नई कुरनूल, कुरमूल जो भी जो हाईवे बनने जा रहा है वो 482 किलोमीटर है। ये सब हाईवे हो सकता है कुछ ग्रीनफील्ड हो, ग्रीनफील्ड मतलब पूरा नया बना हो, और कुछ भी ब्राउन फील्ड या ब्राउन फील्ड हो। ब्राउन फील्ड मतलब जो एग्जिस्टिंग रोड है उसको स्ट्रेच को बढ़ा के उसको बहुत ज़्यादा अपग्रेड करके बनाया जाए तो ऐसे टाइप का रोड बनेगा ये चेन्नई कुरनूल। उसके बाद नेक्स्ट आ जाते हैं इंदौर नागपुर, इंदौर भटूल नागपुर, तो ये 464 किलोमीटर का है। ये सारे सारे के सारे जो भी है ये सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा ही बनाया जाएगा, लेकिन ज़मीन का जो मैटर है, ज़मीन तो स्टेट का ही आता है, तो ज़मीन स्टेट के लिए स्टेट को देना पड़ेगा। ये सारे प्रोजेक्ट बहुत सारे फास्ट किसी किसी स्टेट में है, किसी किसी स्टेट में बहुत ज़्यादा स्लो है। इसका मेन रीज़न एक ही है, जहाँ पर ज़मीन नहीं मिल रहा है। इसमें पैसे की कोई कमी नहीं है, ना कोई इंटेंशनली कोई स्लो करने की कोशिश कर रहा है, बस ज़मीन नहीं मिल रहा है। उसके बाद चेन्नई मदुराई है, चेन्नई मदुराई, चेन्नई तिरुवनंतपुरम त्रिची और मदुराई 464 किलोमीटर का ये हाईवे बनने जा रहा है। मैंगालोर रायचूर, मैंगालोर से रायचूर तक 461 किलोमीटर का नेशनल हाईवे बनने जा रहा है। उसके बाद है तितुकोरिन कोची, ये केरल में है तितुकोरिन, और बहुत सारा जो बहुत सारे जो सिटीज़ है उसको देख लीजिएगा। उसके बाद तितुकोरिन टू कोचिंग ये जो अलाइनमेंट है ये अलाइनमेंट के थ्रू जाएगा, ये 443 किलोमीटर का है। उसके बाद है सोलापुर बरेली बल्लई बल्लई गोटे, ये 434 किलोमीटर का है नेशनल हाईवे। हैदराबाद औरंगाबाद, हैदराबाद जहाना देगलोर हैदराबाद 427 किलोमीटर। इसमें जो भी अलाइनमेंट है ये आपको स्क्रीन में दिख रहा होगा, आप पॉज करके देख सकते हैं। इसमें आपका विलेज होगा तो या आपका सिटीज़ होगा तो आप ज़रूर बताइएगा। इसका डिटेल अलाइनमेंट इन लोगों का आया नहीं है, बहुत का आ गया है, बहुत का नहीं आया है। दिल्ली कानपुर, दिल्ली गाजियाबाद, अलीगढ़ कन्नौज कानपुर 424 किलोमीटर का है, ये नेशनल हाईवे अथॉरिटी के द्वारा बनाया जाएगा। पलोड़ी थार, पलोड़ी टू थार 394 किलोमीटर का है। उसके बाद नागपुर देवाई, नागपुर हनुमानगढ़ मांडी देवारी 387 किलोमीटर का है। उसके बाद सागर टू लखनऊ, सागर कानपुर होते हुए ये लखनऊ 361 किलोमीटर का है, नेशनल हाईवे बनने जा रहा है। संबलपुर पारादीप, संबलपुर अंगुल कटक पारादीप, ये बहुत इंपॉर्टेंट एक रोड है जो उड़ीसा में है। ये संबलपुर बहुत बड़ा इंडस्ट्रियल एरिया है और पारादीप है, समुंदर बंदर है, ये वहाँ बंदर है, इसको कनेक्ट करने के लिए ये बहुत ज़रूरी एक हाईवे प्रोजेक्ट है। इसका शायद डीपीआर काम स्टार्ट हो गया है, ये बहुत जल्दी काम भी स्टार्ट हो जाएगा जो फिजिकल वर्क है। अमरेली बड़ौदा जो गुजरात में है, अमरेली टू बोरसाद बड़ौदा 341 किलोमीटर का है। गोधरा टू खरगोने तो 337 किलोमीटर का नेशनल हाईवे बनने जा रहा है। संबलपुर रांची, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि रांची से डायरेक्ट कनेक्टिविटी, जो पोर्ट कनेक्टिविटी है, ये आपको पहले ही दिखाया था। ये रांची टू संबलपुर और संबलपुर टू जो पारादीप है तो उसमें हाईवे बनने जा रहे हैं, तो डायरेक्ट कनेक्टिविटी पोर्ट को मिल जाएगा। Three nine, three twenty nine kilometre का है। इसमें देख पा रहे होंगे झारसुगुड़ा, ये भी बहुत बड़ा इंडस्ट्रियल एरिया है। राउरकेला बहुत इंपॉर्टेंट एक सिटी है, ये सारे चीज़ कनेक्ट करेगा। बेंगलोर मलप्पुरम 323 किलोमीटर का ये टोटल लेंथ है, नेशनल हाईवे अथॉरिटी का द्वारा बनाया जाएगा। उसके बाद रायसेन पठारिया, रायसेन उदयपुरा शाहपुरा जबलपुर और पठारिया 320 किलोमीटर का ये पूरा लेंथ है। बेंगलोर टू मैंगलोर, बेंगलोर किन्नूर हसान मैंगलोर 319 किलोमीटर का ये नेशनल हाईवे है। चंडीगढ़ टू इंदौर, चंडीगढ़ प्रतापगढ़ ये और इंदौर 303 किलोमीटर का है नेशनल हाईवे जो ये सब बनेगा। बिलासपुर न्यू दिल्ली, बिलासपुर यमुनानगर मेरठ गाजियाबाद दिल्ली 302 किलोमीटर का है। ये हमें लगता है ये वाला गाजियाबाद दिल्ली कुछ स्ट्रेस तो बन के तैयार हो गया इस प्रोजेक्ट का, कुछ स्ट्रेस तो ऑलरेडी बन के तैयार हो गया और कुछ बचा हुआ है। सोलापुर सोलापुर महबूब नगर 290 किलोमीटर का है। बेंगलोर नेलोरी, बेंगलोर कोलार, चित्तौड़, तिरुपति, तिरुपति जहाँ पर तिरुपति मंदिर है, 286 किलोमीटर का ये है। अजमेर उदयपुर, ये राजस्थान के आसपास, राजस्थान के है। अजमेर टू उदयपुर 286 किलोमीटर का है national highway. Sirsa Delhi, Sirsa to Hisar Rohtak Delhi 278 kilometre का है। सिरोही बेवार, सिरोही पल बेवार 255 किलोमीटर का है। जयपुर आगरा, जयपुर दूसरा भरतपुर आगरा 240 किलोमीटर का है। पुणे औरंगाबाद, पुणे सिरहर औरंगाबाद सहानी औरंगाबाद 222 किलोमीटर का है। अब आ जाते हैं नॉर्थ ईस्ट कॉरिडोर। ये सारे जितने भी अभी तक जितने भी कॉरिडोर के बारे में बात की है, ये Economic Corridor है, ये सारे होल इंडिया में फैला हुआ है, लेकिन नॉर्थ ईस्ट को छोड़ के नॉर्थ ईस्ट को एक अलग ही पार्ट बना दिया गया है। तो इसमें इसमें तीन चार जो स्टेट है एक इकट्ठा आ जाता है। ये जो नॉर्थ ईस्ट कॉरिडोर है देख पा रहे होंगे, इसमें बहुत सारे नाम जैसे अगरतला हो गया, बहुत सारे मेन मेन सिटीज़ को इसमें कनेक्ट करेगा। तो क्योंकि नॉर्थ ईस्ट हमेशा ही पिछड़ा हुआ इलाका माना जाता है कि यहाँ पर कनेक्टिविटी देने के लिए बहुत जो प्राकृतिक का जो स्ट्रेन है ये बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद नहीं है। तो यहाँ पर तो उस वजह से जो इकोनॉमिक जो एक्टिविटीज़ है बहुत ज़्यादा कम हो गया, क्योंकि ये यहाँ पर कोई अच्छा रोड नहीं है। लेकिन ये जो NitinGadkari जी है और national highway authority of India है, नॉर्थ ईस्ट को स्पेशल एक स्टेटस दिया है, तो नॉर्थ ईस्ट एक कॉरिडोर अलग ही बना दिया है। इसमें बहुत सारे छोटे छोटे सिटी से लेके बड़े बड़े सिटी, इवन जो वहाँ पर नॉर्थ ईस्ट का जो राजधानी है, सारे जगह को कनेक्ट करेगा फोर या सिक्स लेन थ्रू। तो यहाँ पर एक अच्छा बूस्ट मिलेगा इकोनॉमी को बढ़ाने के लिए, इकोनॉमिक्स एक्टिविटीज़ को बढ़ाने के लिए। तो यहाँ पर जो भी जिसका सिटी है देख लीजिएगा और वहाँ पर कमेंट कीजिएगा यहाँ पर किसके सिटी कौन कौन देख रहे हैं, किस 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 सिटी यहाँ पर पड़ रहा है। तो ये टोटल 44, यहाँ पर गलत लिखा हुआ है 43, लेकिन ये पूरा 44 का जो कॉरिडोर है ये बन के तैयार जब हो जाएगा, ये लगभग 2027 या 28 तक पूरा बन के तैयार हो जाएगा। इसके बाद इंडिया में जो रोड का जो कंडीशन है बहुत ज़्यादा इम्प्रूव हो जाएगा, हाईली इम्प्रूव हो जाएगा, तब इकोनॉमिक का जो एक्टिविटीज़ है, जो फ्यूल लगने वाला है गाड़ी में, तो वो सब बहुत कम लागत लगेगी और ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट है वो बहुत ज़्यादा घट जाएगा। लेकिन आप कहेंगे कि ऑयल का प्राइस धीरे धीरे तो बढ़ ही रहा है, लेकिन हम लोग बता दें कि ऑयल प्राइस तो बढ़ रहा है, लेकिन गवर्नमेंट कोशिश कर रहा है तो इसको इलेक्ट्रिक में बहुत सारे में कन्वर्ट करें, या जहाँ पर सस्ते में तेल मिल रहा है जैसे रसिया हो गया, ईरान हो गया, वहाँ से भी तेल परचेज़ करने के लिए कोशिश कर रहा है, तो वो किसी और दिन वीडियो में बात करेंगे। अब हम लोग और एक चीज़ बता दें कि आप लोगों को ये जो रोड कंस्ट्रक्शन है, रोड कंस्ट्रक्शन इंडियन में क्या क्यों डिले हो रहा है, इसके ऊपर भी हम लोग वीडियो लाने वाले हैं। आप लोगों को वीडियो पसंद आया तो Like Share Subscribe ज़रूर कीजिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा Share कीजिएगा ताकि हमारी रीच बढ़ पाए। और आप लोगों की वजह से ही मेरा 50 सब्सक्राइबर हो पाया है ये नया चैनल पे। हम यूट्यूब में पहली बार नया आए हैं, हम मेरा कोई प्रीवियस कोई चैनल भी नहीं है। हम और और सब्सक्राइब करने के लिए thank you. और जिन लोग सब्सक्राइब नहीं किए उन लोग काइंडली सब्सक्राइब कर लीजिए और व्यूज़ देखिए, वीडियो को पूरा देखिए और आप लोगों का जो भी कमेंट होगा आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। आप सब्सक्राइब और Like Share ज़रूर कीजिए, हमारे साथ रहिए। Infonic चैनल को देखने के लिए धन्यवाद।